सब्सक्राइब करे मेरे चैनल स्पाइडा को और बेल आइकॉन दबाए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दा बिग मैफल लीफ नाम के सोने के सिक्के को साल 2000 में चोरी कर लिया गया था इसे चार लोगों ने ब्रोड म्यूजियम से चुराया था बीते दुनों इस मामले पर सुनवाई हुई लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस सिक्के का इतिहाद बड़ा ही रोचक है आज हम आपको इसके बारे में ही बताने जा रहे हैं दा बिग मैफल लीफ की कहानी 2007 में शुरू हुई यह उन पार सिक्कों में एक है जिने रॉयल केनेडियन मीट ने बनाया था इस कंपनी ने एक ऐसी तकनीक बनाई थी जिसके जरिये वह 99.999% सिक्का बनाता है 1982 में उसने 99.99% सिक्का बनाया था आपको जानकर हैरानी होगी कि सिक्के का वजन करीवन 100 किलो और इस दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सिक्का मना जाता है कीमत की बात करें तो इसकी कीमत 30.38.00 रुपे से भी जादा है इस सिक्के पर कुईन इलिजाबेट 2 की फोटो बनी हुई है इस सिक्के को एक अग्यात केलेक्टर से लोन पर लेकर ब्रॉड म्यूजियम में रखा गया था 2007 में दा बिग मैपल लीफ नाम के इस गोल्ड के सिक्के को गिनिस बोक आफ वर्ड रिकॉर्ड में दुनिया का सबसे बड़ा सिक्के के तोर पर दरज किया गया बता दे कि 27 मार 2017 को इस सिक्के को जर्मनी किस्टित ब्रॉड म्यूजियम से चुरा लिया गया चुकि सिक्के काफी भाई था है इसलिए इसे चुराने के लिए सीडी एक ठेला और रस्ती का इस्तिमाल किया इस मामले में जांच के दोरान पुलिस ने चारो अभी उक्तों को गरिफतार कर लिया लेकिन सिक्के का कहीं पता नहीं चला